I really think Kaspa might even do as high as $10.
कस्बा को अगला Bitcoin क्यों बताया जा रहा है और अगर हम अभी इसमें दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करेंगे तो हमें कितना रिटर्न मिल सकता है। इसके अलावा अगर आपने 2022 में कस्बा में एक हज़ार रुपये भी लगाए होते तो आज की तारीख में वो कितने हो गए होते। तो सबसे पहले हम कस्बा की प्राइस ट्रैकिंग देखेंगे। तो सितंबर 2024 में एक kaspa coin आपको पॉइंट जीरो फोर टू रुपये में मिल रहा था। उस वक्त अगर हम इसमें एक हज़ार पचास रुपये इन्वेस्ट करते तो हमें पच्चीस हज़ार kaspa coin मिलते हैं। अब सितंबर 2023 तक सही एक साल बाद एक kaspa coin की कीमत बढ़कर साढ़े चार रुपये हो गई थी, यानी आपके एक हजार पचास रुपए बढ़कर एक लाख तेरह हजार पांच सौ रुपए हो गए होते हैं। जुलाई 2024 में कस्बा ने ऑल टाइम हाई लगाया था, तब एक कस्बा साढ़े सत्रह रुपए की प्राइस पर ट्रेड हो रहा था, यानी सितंबर 2022 में आपके द्वारा लगाए गए एक हजार पचास रुपए जुलाई 2024 में बढ़कर चार लाख छत्तीस हजार दो सौ पचास रुपए हो जाते हैं। और आज की तारीख में यानी सितंबर 2024 में आपके पच्चीस हजार kaspa coin की वैल्यू तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपए होती। अब अगर आपने इसमें एक हजार पचास की जगह दस हजार पाँच सौ रुपए लगाए होते तो आज की तारीख में वो चौंतीस लाख होते, और जब कस्बा ऑल टाइम हाई पर था तब साढ़े तियालीस लाख रुपए। अब डाविंसी जेरेमी के अकॉर्डिंग कस्बा दस डॉलर तक यानी आठ सौ चालीस रुपए तक जाने की ताकत रखता है। अब ये डाविंसी जेरेमी है कौन? तो ये वही बंदा है जिसने Bitcoin को एक डॉलर में खरीदा था और यूट्यूब के जरिए इसको उस वक्त प्रमोट भी किया था। तो अगर हम डाविंसी की प्रिडिक्शन को सही मानकर कस्बा में दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो अभी एक kaspa coin की कीमत साढ़े तेरह रुपए चल रही है, यानी आपको दस हजार रुपए में सात सौ तीस kaspa coin मिलेंगे। और जब इसकी कीमत साढ़े तेरह रुपए से बढ़कर आठ सौ चालीस रुपए हो जाएगी तो हमारा कैपिटल भी दस हजार रुपए से बढ़कर छह लाख तेरह हजार दो सौ रुपए हो जाएगा। अब यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये प्रेडिक्शन डाविंसी जेरेमी की है। अगर हम कॉइन कोडेक्स की प्रेडिक्शन को देखें तो इसके अकॉर्डिंग कस्बा दस डॉलर तक कभी नहीं जाएगा। मैक्स टू मैक्स जनवरी दो हजार उनचास तक एक kaspa coin लगभग छह डॉलर तक ही पहुंच पाएगा, यानी कॉइन कोडेक्स के मुताबिक आपको सालों लग जाएंगे मल्टीबैगर रिटर्न हासिल करने में। तो देखते हैं कि इन दोनों में से किसकी प्रेडिक्शन सही निकलती है। लेकिन अगर हम हमारा कॉमन सेंस यूज करें तो कस्बा का प्राइस बहुत ज्यादा तभी पंप करेगा जब कोई बिग प्लेयर जैसे कि ब्लैक रॉक इसमें इन्वेस्ट करेगा, और जब ऐसा होगा तो दूसरे बिग प्लेयर भी इसमें इन्वेस्ट करेंगे, जिससे कि कस्बा का प्राइस अचानक से काफी तेजी से बढ़ेगा, जिसको देखकर दूसरे इन्वेस्टर भी इसमें पैसे इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे। और अगर ऐसा होता है तो ये कॉइन हमें सिर्फ दस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट पर लखपति ही नहीं बल्कि करोड़पति भी बना सकता है। अब अगले वीडियो में हम ये समझेंगे कि इसको अगला Bitcoin क्यों बताया जा रहा है और क्यों बिग प्लेयर इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में।